दीप्ति को पुष्पा के अलमारी से गणपति जी के गहने का हिस्सा मिलता है। दीप्ति के साथ उस टाइम राशि और प्रार्थना थे, इसलिए वो उन दोनों के साथ अपने शक के बारे में बात नहीं कर पाई।
दी।
दीप्ति दिलीप को बता देती है कि पुष्पा माँ का बिहेव देखकर नहीं लग रहा है कि वो पुष्पा माँ है, ऐसा लगता है कि पुष्पा माँ की जगह कोई और पुष्पा माँ बनकर आया है। जो दिलीप को शक था वही शक अब दीप्ति को भी होने लगा है। दीप्ति को पता चल जाता है कि गणपति जी के गहने के साथ छेड़छाड़ नकली पुष्पा यानी बसंती ने किया है, लेकिन वो ये बात किसी को भी नहीं बता पा रही थी।
दी।
दीप्ति अपने शक के बारे में इसलिए नहीं बताती है किसी को कि क्योंकि सभी लोग उसी को सुनाने लग जाएँगे। अब या तो दिलीप या तो दीप्ति, इन दोनों में से कोई एक बसंती का सच सबके सामने लेकर आ सकते हैं। पुष्पा जा रही थी मुंबई जुगल से मिलने के लिए, लेकिन इस बारे में वीरेन को पता चल जाता है, इसलिए कानपुर पहुँच जाता है वीरेन। पुष्पा मुंबई जाने के लिए बस में बैठने ही वाली थी कि तभी वीरेन पुष्पा को रोक लेता है और खुद को जुगल बोलकर पुष्पा को मुंबई जाने से रोक देता है।
और
पुष्पा भी मान लेती है कि वीरेन ही जुगल है, क्योंकि पुष्पा को कुछ भी याद नहीं है। पुष्पा चाय की दुकान पर वापस आ जाती है।
तो
शेखर उससे पूछता है कि तुम मुंबई जाने वाली थी तो मुंबई गई नहीं, जिसके बाद पुष्पा बोलती है कि जुगल से मिलने जा रही थी मुंबई, लेकिन जुगल जी कानपुर में ही मिल गए। तो शेखर बसंती को फोन करता है कि जुगल कानपुर आया है, तो बसंती बोलती है कि नहीं।
तो शेख
शेखर समझ जाता है कि कोई तो है जो पुष्पा को मुंबई जाने से रोकना चाहता है, लेकिन शेखर को क्या पता है कि वो वीरेन है।
शेख।
शेखर सब जानता है कि बसंती कौन है और पुष्पा कौन है, लेकिन वो चुप है क्योंकि बसंती ने उसे किसी को भी सच बताने से मना किया है।